आज के इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे प्रश्नावली 8.2 का क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे। आइए देखते हैं क्या दिया हुआ। X माइनस टू आई के पावर ट्वेल्व के प्रसार में चौथा पद ज्ञात कीजिए। मतलब ये जो दिया हुआ है इसके प्रसार में चौथा पद आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे, माना x माइनस टू आई के पावर बारह के प्रसार में चौथा पद चौथा पद है ना, चौथा पद टी आर प्लस वनवें पद में आता है, टी आर प्लस वनवें पद में आता है। हम क्या मान लेंगे, माना x माइनस टू आई की पावर बारह के प्रसार में चौथा पद टी आर प्लस वनवें पद में आता है। अब टी आर प्लस वनवा पद क्या होता है, तो हम जानते हैं टी आर प्लस वनवा जो पद होता है वो होता है एन सी आर एक्स की power N minus R A के पावर आर, ये टी आर प्लस वनवा पद होता है। तो हमने क्या माना कि जो चौथा पद है इसका वो इसमें आता है, टी आर प्लस वनवे पद में आता है। अब क्या करेंगे, ये जो दिया हुआ है इसकी तुलना हम करेंगे x plus A to the power N से। अब x माइनस टू आई के पावर बारह की तुलना x प्लस ए से, x प्लस ए की पावर एन से करने पर जब करेंगे तो x यहाँ पे देखिए a का मान क्या मिलेगा, a का मान मिलेगा माइनस टू आई, एन का मान क्या मिलेगा, एन का मान मिलेगा बारह, ठीक है। A का मान मिल जाएगा आपको माइनस टू आई, एन का मान मिल जाएगा बारह। यहाँ पे आप देख रहे होंगे, देखिए ए का मान हो जाएगा माइनस टू आई और एन मिल जाएगा बारह, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, ये जो मान है इसमें रखेंगे, समीकरण एक में रखेंगे, और चूँकि यहाँ पे आपको चौथा पद ज्ञात करना था, ठीक है ना, यानी कि हम यहाँ पर टी आर प्लस वन, यहाँ पे आपको क्या ज्ञात करना था, चौथा पद, चौथा पद ज्ञात करना था, ये ये चारवां पद आपको ये निकालना है, ठीक है ना। तो ये इसमें हम आर की जगह ऐसा कौन सा नंबर रख दें कि हम हमारा जो टी फोर बन जाए, तो आर की जगह हम क्या रख देंगे, थ्री प्लस वन, आर बराबर क्या रखे हैं थ्री, तो थ्री प्लस वन यानी कि टी फोर, यही चौथा पद है, टी फोर लिखिए या फोरवां पद ऐसे लिख लीजिए, चौथा पद लिख लीजिए। अगर आपको मान लीजिए छठवां पद निकालना रहे, छठवां पद, तो इसमें इस टी आर प्लस वन में कौन सा नंबर रखेंगे आर की जगह की छठवां पद मिल जाए, तो आप क्या करेंगे, आर बराबर पाँच रख देंगे तो टी फाइव प्लस वन बराबर क्या मिल जाएगा, टी सिक्स मिल जाएगा। अगर मान लीजिए आपको आठवां पद निकालना है तो टी आर प्लस वन में आर बराबर क्या रखेंगे, आर बराबर रख देंगे सात, तो देखिए सेवन प्लस वन बराबर टी एट, यानी कि ये आठवां पद मिल जाएगा। कुल मिला के क्या कहना है कि जब आपको चौथा पद निकालना है तो यहाँ पर आर की जगह आप तीन रख देंगे, यहाँ एक हमेशा रहेगा, ये इस सूत्र में हमेशा एक यहाँ पर रहेगा, है ना। जैसे आपको चौथा पद निकालना है, चौथा पद निकालना तो आप इस फॉर्म में अगर बनाना चाहते हैं तो क्या कर लेंगे, टी थ्री प्लस वन लिख लेंगे। अगर आपको आठवां पद निकालना है, ठीक है ना, आठवां पद, तो इसको आप क्या लिख लेंगे, टी सेवन प्लस वन लिख लेंगे। मान लीजिए आपको नौवां पद निकालना है तो आप क्या लिखेंगे, टी एट प्लस वन लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पर इसी तरह से मान लीजिए दसवां पद अगर आपको निकालना है तो आप इसको क्या लिखेंगे, इस रूप में लिख लेंगे टी नाइन प्लस वन लिख लेंगे, मतलब आर प्लस वन के रूप में लिख लेंगे, ठीक है। तो चूंकि आपको यहाँ चौथा पद ज्ञात करना है, यानी कि आपको टी फोर ज्ञात करना है, है ना, यानी कि आर के जगह आप रख देंगे टी थ्री प्लस वन बराबर हो जाएगा। और देखिए एन का मान कितना है, बारह, तो बारह सी आर, आर देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आर का मान चार नहीं रखेंगे, तीन रखेंगे, तो ये थ्री हो गया। फिर एक्स की पावर बारह माइनस तीन, है ना, आर का मान तीन है, फिर ए के ए का मान है माइनस टू वाई के घाते आर, यानी कि आर का मान है थ्री, आर का मान थ्री है। और इसको जब हम ओपन करेंगे तो बारह सी थ्री और एक्स की पावर बारह में से तीन गया नौ, और यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं माइनस टू के पावर थ्री इंटू वाई के पावर थ्री। अब ये क्या हो गया, बारह सी थ्री और ये गुणे माइनस टू के पावर थ्री का मतलब माइनस एट हो जाएगा, है ना, और एक्स की घाते नौ वाई की घाते थ्री, ठीक है। जब इसको हम कैलकुलेट करेंगे, इसको हल करेंगे तो इसको लिखेंगे फैक्टोरियल बारह बटे फैक्टोरियल तीन और बारह में से तीन गया फैक्टोरियल नौ, इसको कैसे लगा रहे हैं एन सी आर से, है ना, और गुणे माइनस आठ इंटू एक्स के power nine into Y to the power three लिख लेंगे। अब फैक्टोरियल बारह को तोड़ लेंगे तो बारह गुणे ग्यारह गुणे दस गुणे नौ तक छोड़ देंगे। अब इसको हम तीन वाले को तोड़ देंगे तो तीन गुणे दो गुणे एक गुणे फैक्टोरियल नौ, नौ तक क्यों छोड़ा, नौ के नीचे है कट जाएगा। फिर गुणे माइनस आठ, फिर एक्स के घाते नौ वाई के घाते तीन, ये आपको मिलेगा। अब देखिए इससे ये कट जाएगा और तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, ये कट जाएगा, यानी कि दो गुणे ग्यारह गुणे दस गुणे माइनस आठ, है ना, गुणे एक्स की पावर नौ वाई की पावर थ्री मिल जाएगा। ग्यारह दूनी बाईस ना हमें दो सौ बीस हो जाएगा ये, है ना, और गुणे माइनस आठ एक्स के घाते नौ वाई के घाते थ्री, आठ का गुणा करिए जीरो हो जाएगा, एट का इसमें एट सिक्स हो जाएगा, ये सेवनटीन हो जाएगा, यहाँ पे माइनस लगा दीजिए ना, एक्स की पावर नौ वाई के घाते तीन, ये मिल जाएगा आंसर। यानी कि जो आपका चौथा पद होगा वो क्या होगा, टी फोर बराबर माइनस सत्रह सौ साठ गुणे एक्स के घाते नौ वाई के घाते तीन, ये आपका चौथा पद होगा। ठीक है, तो ये आपका आंसर हो गया, आपका चौथा पद निकल गया।